हेलो दोस्तों, Vedic Math School के इस नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने बात किया था Two Digit of Multiplication के बारे में। आज हम बात करेंगे Three Digit of Multiplication. और जैसा कि आपने देखा होगा पिछले वीडियो में, हमने ना पेन की ज़रूरत थी और ना हमें कॉपी की ज़रूरत थी Two Digit Multiplication के लिए। वैसे ही Three Digit में आज हम सीखेंगे कि कैसे हम मेंटली किसी भी नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आप तब तक के लिए बने रहिए और सीखेंगे बहुत कुछ इस नए वीडियो में। जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा होगा, मैंने बताया था, मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके एक बार रिकैप करता हूँ। आपको मैंने वीडियो अटैच भी कर दिया है आई बटन पे, आप जाके वहाँ देख सकते हैं। तो चलिए आज देखते हैं Two Digit of Multiplication पहले, और इसी के बेसिस पे हम Three Digit of Multiplication भी करेंगे। तो लेट सपोज एक नंबर है हमारा 43 और इसे हमें multiply करना है 25 से। अब मैं पुराना मेथड आपको नहीं सॉल्व करूंगा, मैं इस नए मेथड से ही बता रहा हूँ। Vedic Mathematics का जो मेथड है इसमें आपको वन लाइन में और बिना किसी पेन और कॉपी की ज़रूरत होगी। यहाँ मैं आपको समझा रहा हूँ, इसलिए अदरवाइज इसका आंसर लिखना बहुत आसान है। शुरुआत करते हैं। जैसा हमने बताया था 5 को 3 से करना है। सबसे पहले आपको याद होगा मैंने बताया था पहले सीधी लाइन, फिर क्रॉस लाइन, फिर सीधी लाइन। तो मैं मेथड को ही फॉलो करूंगा और फिर जाके Three Digit को एक्सपेंड करूंगा सिमिलर मेथड पे। तो आई यानी पहला ये जो है 3 और 5, इससे multiply करेंगे, क्या होगा 5 इंटू थ्री फिफ्टीन, फिफ्टीन तो 5, कैरी फॉरवर्ड हमारा 1 होगा। उसके बाद क्रॉस है, क्रॉस का मतलब क्या है कि 4 को 5 से और 3 को 2 से, इसीलिए ये क्रॉस है। ये फर्स्ट स्टेज था, सेकेंड स्टेप है ये, और ये थर्ड स्टेप है। तो ये जो सेकेंड है हम इसकी बात कर रहे हैं, 4 को 5 से, तो कितना होगा 5 into four twenty and three into two six. तो ये मेंटली ही करना है, 20 प्लस 6, इसको यहाँ पर राइट करने की जरूरत नहीं, इसको आप मेंटली करो, आसान है। 26, कैरी हमारा कितना था 1, तो कितना हो गया टोटल 27। तो 27 का हम क्या लिखेंगे यहाँ 7, और आपको 2 कैरी फॉरवर्ड होगा। उसी तरीके से अब हम थर्ड स्टेज में जाएंगे जहाँ एक सीधी लाइन है, इसका मतलब है कि 4 और 2 को डायरेक्ट multiply करना है, और 4 इंटू टू कितना होगा 8, और कैरी फॉरवर्ड कितना था 2, 2, तो 2 जोड़ेंगे तो आ गया हमारा 10। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। ये एक बेसिक मेथड से काफ़ी फास्ट है, अगर आप इस मेथड को यूज़ करते हो तो आपको इसकी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा और फिर आप आसानी से किसी भी नंबर का मल्टीप्लिकेशन कर सकते हो। तो आप मुझे कमेंट में बताओगे seven five multiply with two three का आंसर क्या होगा। आपको मेथड यूज़ करना है Vedic Mathematics का, पुराने मेथड से या कैलकुलेटर का यूज़ करके आंसर देने से कोई फ़ायदा नहीं है और इस वीडियो को भी देखने का फिर कोई मतलब बनता नहीं है। आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं आज कि Three Digit of Multiplication कैसे किया जाएगा। अब Three Digit में एक हम नंबर लेते हैं, लेट सपोज कि वो नंबर होगा हमारा 2 3 एंड 4। उसी तरीके से सेकेंड नंबर हो सकता है 3 1 और क्या लें 2, चलो छोटा नंबर लेते हैं मल्टीप्लिकेशन में आपको अभी आसानी होगी सीखने में। चलिए two three four three one two, आपने पहले देखा था कि हाँ एक सीधी थी, एक क्रॉस था और एक सीधी लाइन थी। ये जब टू डिजिट का नंबर हो तब ये टू डिजिट के लिए है, लेकिन जब Three Digit का नंबर होगा तो हमारा यहाँ एक स्टेज ऊपर जाना पड़ेगा। इसके लिए क्या होगा, एक सीधी लाइन होगी, एक क्रॉस लाइन होगी, फिर एक क्रॉस और ये सीधी एक लाइन होगी, ठीक है, फिर एक क्रॉस लाइन होगी और फिर ये सीधी लाइन होगी। तो ये हमारा टोटल स्टेज होगा इसमें फाइव, एक दो तीन चार और ये पांच स्टेज। और सेम कुछ नहीं करना है, बस ये एक नया स्टेज है जिस पे आपको ध्यान देना है। Three Digit में ये एक नया स्टेज आ जाता है और बस इसी को आपको ध्यान देना है, फिर आप आसानी से इसको कर पाओगे। बहुत आसान है, मैं एक बार फिर से आपको बताता हूँ। जैसा कि आपने देखा है ये सीधी लाइन है, यानी पहला दोनों का मल्टीप्लीकेशन होगा, फोर और टू का मल्टीप्लीकेशन होगा, कितना होगा, फोर इंटू टू एट होगा। उसी तरीके से क्रॉस है तो क्रॉस फर्स्ट दो का, थ्री एंड टू का, फोर इंटू वन का, तो four is to one four और थ्री इंटू टू सिक्स, तो सिक्स प्लस फोर कितना होगा टेन, टेन और इधर कैरी कुछ था नहीं तो जीरो। अब हमारे पास कैरी आ गया वन। अब हमें क्या करना है, ये तीसरी वाले का करना है। तीसरा वाला क्या है, क्रॉस के बाद सीधी भी है, इसका मतलब ये क्रॉस, आपको इस बार मैं ड्रॉ कर देता हूँ, ये और ये क्रॉस हो गया और ये सीधी लाइन हो गई, ठीक है। तो इसमें करना क्या है, टू को टू से, तो टू को टू से फर्स्ट है तो हम बता देते हैं फोर प्लस थ्री को फोर से तो ट्वेल्व प्लस अब थ्री को वन से कितना हो गया, तीनों को जोड़ो तो कितना आएगा नाइनटीन, और कैरी कितना था वन, ट्वेंटी, तो ट्वेंटी तो हमारे यहाँ कितना हो गया है जीरो हो जाएगा और कैरी फॉरवर्ड हमारा। अब हम इस स्टेज पे आते हैं, हम यहाँ भी आ गए, यहाँ भी आ गए, यहाँ भी आ गए, अब ये स्टेज है हमारा, तो क्रॉस, तो हम देखिए क्रॉस के बाद अब इस दोनों का होगा, हमने जब पूरे डिजिट पे कर लिया तो आगे तो बढ़ना है ना, तो इसको आप छोड़ देंगे, इस वाले को हमने छोड़ देना है ये टू डिजिट के लिए। जैसे हम पहले यहाँ दोनों को करते थे और लास्ट वाले को छोड़ देते थे, वैसे अब हम जब सेम स्टेज यहाँ आप करेंगे फर्स्ट वाले को छोड़ देंगे, तो हमारा टू और वन होगा, टू इंटू वन टू और थ्री इंटू थ्री नाइन, तो टू और नाइन इलेवन और कैरी फॉरवर्ड टू कितना हो गया थर्टीन, तो कैरी फॉरवर्ड अब हमारा वन हो जाएगा। और अब हम लास्ट का करेंगे जिसमें हमें सीधी लाइन का करना है, तो क्या है टू इंटू थ्री कितना है सिक्स और प्लस ये वाला कैरी फॉरवर्ड, तो हमारा आंसर कितना हो गया, हमारा आंसर होगा सेवन थ्री डबल जीरो। ये हमारा, अगर आप इसको कन्वेंशनल मेथड से करते तो सोचिए आपको कितना टाइम लगता है, two three four three one two. मैंने आपको यहाँ स्टेप बाय स्टेज बताया है इसलिए आपको लग रहा है, मैं एक और एग्जांपल लूंगा। अब इसमें आपको यहाँ एक मल्टीप्लिकेशन, फिर यहाँ, फिर यहाँ, और तब जाके आपको एडिशन करना पड़ता है। जितना ज़्यादा स्टेज होता है, जितना ज़्यादा आपका क्वेश्चन सॉल्व होने में टाइम बढ़ेगा, स्टेप बढ़ेगा, उतना गलती होने की संभावना भी बढ़ती है। आशा है आपको ये समझ में आया होगा। मैं एक बार फिर से एक नया एग्जाम्पल लेता हूँ और उसको समझाने की कोशिश करता हूँ। लेट सपोज इस बार एक बड़ा नंबर लेते हैं सिक्स फाइव एंड फोर, और उसके बाद multiply किसको करना है टू थ्री एंड फोर। आपको स्टेज को याद रखना है। पहला स्टेज क्या था, सीधी लाइन, दूसरा स्टेज कितना है क्रॉस लाइन, तीसरी स्टेज क्या है क्रॉस के बाद एक सीधी लाइन, फिर क्रॉस लाइन, फिर सीधी लाइन। इतनी ही स्टेज है, आसान है। पहला और लास्ट वाला सेम है, सेकेंड लास्ट और फर्स्ट सेकेंड सेम है, और बीच का ये सेम है। ये Three Digit Multiplication का रूल है। तो हमको अब सीधी लाइन से जाना है। फोर इंटू फोर कितना होगा बताइए, सिक्सटीन, तो कैरी वन हो गया। फाइव इंटू फोर ट्वेंटी और फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो ट्वेल्व एंड ट्वेंटी थर्टी टू और प्लस वन तो थर्टी थ्री। तो अब हमारा कैरी फॉरवर्ड कितना हो गया थ्री। अब इस तीनों डिजिट का करना है तो सिक्स इंटू फोर, अब हमारा ट्वेंटी फोर होगा, प्लस फोर इंटू टू कितना हो गया एट हो गया। अब इसको मेंटली ही करना है, आपको मैं सुविधा के लिए यहाँ लिख रहा हूँ ताकि फर्स्ट और सेकंड एग्जाम्पल है आपको आसानी से समझ में आए। तो सिक्स इंटू फोर हमने लिख दिया ट्वेंटी फोर, फोर इंटू टू लिख दिया एट, और सीधी लाइन ये वाली का करना है मुझे, तो फाइव इंटू थ्री कितना हो गया हमारा ये फिफ्टीन हो। हमारे पास कैरी फॉरवर्ड थ्री भी है, तो fifteen plus three eighteen, eighteen plus eight twenty six और twenty six plus four twenty six, ये हो गया फिफ्टी। और फिफ्टी हो गया तो हमारा कितना होगा ये value twenty four plus eight plus fifteen और कैरी फॉरवर्ड थ्री, तो ये टोटल हो गया fifteen plus three eighteen, eighteen eight twenty six, twenty six and twenty four fifty, तो फिफ्टी का यहाँ पे जीरो, कैरी फॉरवर्ड हमारा होगा फाइव। अब हमें ये तीनों डिजिट का हमने कर लिया, तो हमारा लास्ट दो डिजिट यानी ये वाला स्टेज होगा, तो इसमें हम क्रॉस करेंगे। सिक्स इंटू थ्री कितना हो गया एटीन और फाइव इंटू टू टेन, तो एटीन प्लस टेन कितना हो गया ट्वेंटी एट और कैरी फॉरवर्ड हमारा कितना था फाइव, तो twenty eight plus five thirty three, तो हमारा यहाँ आएगा थ्री। अब हमारा थ्री वो हो गया कैरी फॉरवर्ड और six into two last stage है हमारा सीधी वाली ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन, तो हमारा आंसर कितना होगा one five three zero three six. और इसी तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आशा आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आया होगा, हमारे बनाने का मेथड भी समझ में आया होगा। फिर भी एक बार हम आपको स्टेप वाइज में स्टेप यहाँ लिख देते हैं। पांच स्टेज में होगा। पहली एक सीधी लाइन है, उसके बाद आपको क्रॉस करनी है, उसके बाद क्रॉस के करने के बाद इसको एक बार सीधी लाइन से करना है, फिर क्रॉस करना है, फिर सीधी लाइन है। तो यही एक स्टेज है, पांच स्टेज में इसका आंसर है। और ये किसी भी नंबर्स के लिए हो सकता है। सपोज करो कि ये ए बी सी है और ये एक्स वाई जेड है, ठीक है। तो फर्स्ट वाले में क्या होगा सी इंटू जेड होगा, सेकेंड वाले में क्या होगा B Z plus C Y होगा, थर्ड वाले स्टेज में क्या होगा A Z plus X C plus B Y, इस दोनों के बीच में मल्टीप्लीकेशन है। उसके बाद जो स्टेज होगा वो क्या होगा A Y plus B X और ये वाला क्या होगा। अब ये इस तरह के नंबर्स देखने में ना डिफिकल्ट लगते हैं, तो बेहतर है आपको जो मैंने बताया है आप उसी तरीके से याद रखेंगे कि सीधी लाइन क्रॉस लाइन, सीधी क्रॉस लाइन, फिर से क्रॉस एंड फिर से एक सीधी लाइन। तो आप एक बार अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को फिर से देख सकते हैं, आपको ये आसानी से समझ में आ जाएगा। और आपको मैं तीन Assignment भी दे देता हूँ, आप इसको बना के मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर आप ईमेल कर सकते हैं। सेवन एट नाइन आपको multiply करना है सिक्स फाइव फोर के साथ। अब आप यहाँ सोचेंगे ऐसे कैसे, तो फिर आपको यहाँ लिख लेना है नीचे मल्टीप्लिकेशन के टाइम पे। उसके बाद थ्री टू फोर multiply करना है इसको फोर टू थ्री के साथ। सेम है, आसान है। फाइव सेवन सिक्स को आप चलो यहाँ मैं लिख देता हूँ जैसे मैंने पढ़ा है थ्री सिक्स एट। अब इसको आपको ऐसे सॉल्व करना है। तीनों का आंसर मुझे कमेंट में बताएंगे और आशा आपको ये सब कुछ समझ में आ रहा होगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है वीडियो तो ज़रूर इसको दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। और अब तक के लिए इस वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। और अब हम अगले वीडियो में आएंगे जहाँ पे हम फोर डिजिट के मल्टीप्लिकेशन की चर्चा करेंगे। मल्टीप्लिकेशन में और भी जैसे बहुत सारे ट्रिक हैं, लेकिन ये बेसिक मैथमेटिक्स का ये ट्रिक है जहाँ पे आपको सारे नंबर पे ये अप्लाई होता है। यहाँ कोई कंडीशन नहीं है, आप किसी भी नंबर तीन नंबर को ले लो और वहाँ पे आप कर सकते हो। ठीक है, ओके।